Relation between angular velocity about axis of rotation, ठीक है, and about any other point on the circumference on which particle is rotating, ठीक है। इसको ऐसे समझिए, मान लेते हैं कोई एक एक्सिस है, ठीक है, इस तरह से, ठीक है ना, इस एक्सिस के about at a distance R, ठीक है, Particle क्या कर रहा है, इसके चारों तरफ रोटेट कर रहा है। सो रोटेट करेगा तो क्या बनेगा, एक Circle बनेगा ना इस तरह का, ठीक है। सो इस पॉइंट के अबाउट, इस सेंटर के अबाउट, इस एक्सिस के अबाउट मान लेते हैं इस पॉइंट का मोशन का जो Angular velocity है ये ओमेगा हम लोग मानते हैं, ठीक है। सो हमें निकालना है angular velocity of this point A about any other point on the circumference, ठीक है। सो देखिए कैसे निकालेंगे, Circle ड्रॉ करते हैं, ठीक है, this is the centre C, ठीक है। मान लेते हैं कोई Particle ए पॉइंट से, इस पॉइंट से, let's say it is A, यहाँ से मान लीजिए गया ये पी पॉइंट पर या बी पॉइंट पर, ठीक है, सेंटर पर एंगल थीटा बनाया, मीन्स इसका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट थीटा हुआ, और ए से पी तक जाने में इसको टाइम टी लगा, ठीक है, क्लियर है। ए से पी तक जाने में टी टाइम लगा, ठीक है, और सेंटर पर एंगल कितना बनाया, थीटा। सेंटर के अबाउट इसका रोटेशन का Angular velocity कितना है, ओमेगा है। So theta equal to omega T, ये फॉर्मूला होता है हमारे पास। सो यहाँ पर थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, ओमेगा टी, क्योंकि इस एक्सिस के अबाउट, सेंटर के अबाउट इसका जो रोटेशन हो रहा है Angular velocity ओमेगा के साथ हो रहा है, ठीक है। So this is first equation, ठीक है। अब मान लेते हैं इसी Particle का किसी और पॉइंट से यहाँ पर बी है कोई पॉइंट सर्कमफेरेंस पे, ठीक है, इस पॉइंट के अबाउट हमको ओमेगा चाहिए। सो क्या होगा, इसको मिला दीजिए इस तरह से, इसको मिला दीजिए, ठीक है, मीन्स अब रोटेशन रेफरेंस इस पॉइंट के अबाउट हो गया, इस पॉइंट के अबाउट रोटेट कर रहा है Particle, ठीक है। सो सेम टाइम ए से पी तक गया ये टी टाइम में, सो यहाँ पर कितना डिस्प्लेसमेंट होगा, एंगल कितना बनाएगा। सो देखिए Circle का प्रॉपर्टी है, Circle का प्रॉपर्टी में अगर जाएंगे हम लोग, ठीक है, सो अगर ये एंगल मान लीजिए थीटा है, सो सर्कमफेरेंस पे किसी पॉइंट से अगर इसको हम लोग मिला देंगे, सो ये वाला जो एंगल होता है that is theta by two, ठीक है। So this angle is theta by two. अब मान लेते हैं इस एक्सिस के अबाउट अगर रोटेशन करें, ठीक है, सो इसका हम लोग मान लेते हैं कि ओमेगा है Angular velocity, ठीक है। सो क्या हो जाएगा, theta by two, sorry omega नहीं, ओमेगा बी है, इसके पॉइंट के अबाउट ओमेगा बी मान लीजिए, ठीक है, ओमेगा तो इसके अबाउट है ना, इसके अबाउट ओमेगा बी मान लीजिए। सो ये क्या हो जाएगा, omega B into theta equal to omega T. So same time में गया, सो टी से मल्टीप्लाई कर दिए, सेकेंड है। अब दोनों को डिवाइड कीजिए, सो क्या हो जाएगा, theta by theta by two is equal to omega by omega B, ठीक है, into T by T. So T T तो कैंसिल हो गया, सो बचा हमारे पास क्या, it is half, so two ऊपर चला जाएगा, it, it is equal to omega by omega B, ठीक है। डैट मीन्स जो ओमेगा बी का वैल्यू होगा that is omega by two, ठीक है। सो अगर किसी और रेफरेंस पॉइंट के अबाउट पूछा जाता है मीन सर्कमफेरेंस पर, ठीक है, सो किसी भी पॉइंट पर लीजिएगा सर्कमफेरेंस में, सो ये क्या हो जाएगा, ओमेगा बी का value omega by two, mean centre के अबाउट जो Angular velocity होगा उसका हाफ हो जाएगा। मान लीजिए सेंटर के अबाउट अगर ये रोटेट कर रहा है इस सेंटर के अबाउट, सी के अबाउट, और इसका Angular velocity Particle का, इस Particle का ए का, ठीक है, रोटेशन का ओमेगा जो है ये फोर्टी रेडियन पर सेकेंड है, थीटा का वैल्यू रेडियन में और टाइम सेकेंड में होगा, so unit is radian per second, forty radian per second है, ठीक है। सो इस पॉइंट के अबाउट क्या हो जाएगा, लेट से this is B, so omega B हो जाएगा यहाँ पर forty by omega by two, so that is forty by two, that is equal to twenty radian per second, ठीक है। मान लीजिए आपको अगर लीनियर वेलोसिटी दे दिया, ठीक है, इसी पॉइंट का, इसी पॉइंट में मान लीजिए इस तरह से Circle है, ठीक है, आपको बोल दिया इसका टेंजेंशियल वेलोसिटी भी जो है that is equal to two metre per second, ठीक है, और उसका रेडियस गिवन है आपको, रेडियस गिवन दे दिया आपको, मान लीजिए आर इक्वल टू फोर मीटर, ठीक है, आपको बोला गया इस पॉइंट के अबाउट निकालने के लिए ओमेगा, ठीक है, angular velocity about this point B, so omega B मान लीजिए इसको। सो सबसे पहले सेंटर के अबाउट निकालिएगा, सो आर है, इस, इस पॉइंट से इसका डिस्टेंस कितना है, आर है और ये भी है, सो ओमेगा क्या हो जाएगा इस केस में, ओमेगा का value V equal to omega R होता है ना, ठीक है, सो ओमेगा का वैल्यू क्या हो जाएगा, वी बाई आर, ठीक है। सो भी कितना है, two, two by four, so that is equal to one by two radian per second, ये हो जाएगा one by two radian per second, ठीक है। सो ओमेगा भी क्या हो जाएगा, it is equal to omega by two, that means one by two by two, so one by four radian per second, that means zero point two five radian per second, ठीक है। ये पॉइंट फाइव है, point five radian per second, so just half हो जाएगा, ठीक है। अगर इस पॉइंट के अबाउट मान लीजिए ओमेगा आपको दे दिया फोर रेडियन पर सेकेंड, सो बोलेगा सेंटर के अबाउट, तो जस्ट इसका डबल हो जाएगा, एट रेडियन पर सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। सो इस रिलेशन को याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है ये ऑब्जेक्टिव के लिए।